सभी चेतना के उन्नैन की साधना में लगे हुए सभी साधक भाईयों और बहनों जब कभी हम इस प्रकार के केंद्र पर आएं जहां पर चेतना के आत्मिक विकास का अनुसंधान होता हो तो वह इस्थान अनुभूति का होता है बोलने का नहीं होता है परन्तु आग्रे हुआ है तो अनुभूति के कुछ वाक्य कहने का प्रयास करूँगा हम सभी जानते हैं कि संपून भारती वांगमे में सारा का सारा अनुसंधान अपने अंदर खोजने के लिए हैं और जब आप अंदर खोशते हैं आप वो क्या मिलता है और बाहर खोशते हैं तो क्या मिलता है इसे एक उधारन से समझ सकते हैं आप धरती के उपर चलते चले जाएए एक नगर मिलेगा दूसरा नगर मिलेगा एक छेतर मिलेगा दूसरा छेतर मिलेगा विबिद प्रकार के लोग इस्थान देखने को मिलेंगे मगर अगर धरती के अंदर जाना शुरू करिये तो दुनिया बदली कैसे जा सकती है कहीं पर आपको कोईला मिलेगा तो कहीं सोना मिलेगा तो कहीं पेट्रोलियम मिलेगा तो कहीं रत्न मिलेंगे यानि जितनी भी चीजे ऐसी है जो की जीवन को बदल सकती है वह अंदर आकर प्राप्त होती है वह बाहर सतह पर प्राप्त नहीं होती इसलिए हमारे यांग कहा गया है कभी दाश जी ने क्या कहा है जिन खोजा तिन पाईयां गहरे पानी पैट और जो बूड़ा बौरन डूबन दरा रहा किनारे बैट और इतना ही नहीं जब हम ध्यान लगाते हैं तो हमारी आखों के सामने भले ही कृष्ण वर्ण हो हमें प्रारम में शाम रंग दिखता हो परंतु जो जो हम उस रंग में उतरते चले जाते हैं जो अचित की उज्वलता स्वताह उभर कर सामने आती चली जाती है जिसे बिहारी लाल जी जो बड़े प्रसिद कभी रहे हिंदी के उन्होंने कहा या अनुरागी चित की गती समुझे नहीं कोई जो जो डूबे शामरंग त्यो त्यो उज्वल होए तो अंदर जाकर हमें एक अलग प्रकार की उज्वलता का आभास होता है और जब हां अंदर जाते हैं कभी आप ध्यान लगाते हैं आप सब लोग तो इस विशे के बहुत दक्षे हैं जब भी ध्यान लगाते हैं तो दो बिंदु चुनोतियां सबसे बड़ी आती है पहली चुनोती ये कि मन किसी एक बिंदु पर इस्थिर नहीं रहता कभी वो एक विशेवे भागता कभी दूसरे विशेवे भागता है दूसरा मन की सहज स्वाभाविक प्रवत्ति अधोगामी है नीचे की तरफ है यदि मनुष्य के ऊपर मर्यादा, समाज, नियम, कानून के बंधन ना हो तो सौमे से 99 मनुष्य पाश्विक प्रवत्तियों की तरफ बढ़ने की संभावना रहती यानि जो जी में आए वो करें और जो जी में चाहें उसको ग्रहन कर लें मानवी और दैवी मुल्ग के तरफ जाने की संभावना मुश्किल होती है इसलिए हमारे याँ सारा अनुसंधान की बात पे है कि जो अधोगामी है प्रवित्ति है डाउनवर्ड टेंडेंसी है वो डाउनवर्ड टेंडेंसी को किस प्रकार से इस्थिर करके अपवर्ड टेंडेंसी की तरफ ले जाये सारा का सारा अनुसंधान इसके लिए है और आप सभी ने सुना है कि हमारे याँ एक बहुत महत्वपूर्ण पर्व होता है जहां से सूर्य अपनी गती बदलता है वो क्या होता है मकर संक्रांती उसको संक्रांती क्यों कहते हैं क्योंकि उस दिन सूर्य दक्षडायन से उत्तरायन होते हैं यानि downward से upward होते हैं अब मैं इसी विशे को जरा विराट रूप में देखूँ तो स्वतंतरता का अमरत महुत्सो वर्ष है हम दुनिया के एक मात्र बड़े देश हैं आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा तो हर बड़े देश में क्रांती हुई है चाइना की क्रांती सुनी है हमने फ्रांस की क्रांती सुनी है ब्रिटेन की क्रांती सुनी है रूस की क्रांती सुनी है अमेरिका की क्रांती सुनी है सिर्फ भारत में क्रांती नहीं सुनी है क्यों? क्रांती वहां होती है जहाँ सब कुछ बाहर पाने की इक्षा हो परंतु जहां अंदर खोजने की प्रयास होता है वहाँ संक्रांती होती है इसलिए इस देश में क्रांती नहीं संक्रांती घटित होती है और यहीं से वह value-based system आता है वहीं से वह value-based governance आती है क्योंकि हम संक्रांदी के देश थे इसलिए हमीं दुनिया के एक मात्र बड़े देश हैं जो दुनिया के जादा तर समय सबसे ताकतवर रहते हुए किसी दूसरे देश पर हमने आक्रमण नहीं किया किसी दूसरे देश का हमने अधिग्रहन नहीं किया हमारे यहाँ invasion का कोई concept ही नहीं था क्योंकि हमें दुनिया को नहीं जीतना था जीतना हमें अपने को था इसे मैं एक उधारण देना चाहता हूँ जब Alexander भारत आया तो उसके गुरू Aristotle परशिया में अनि आज के इरान में रुख गए तो Alexander ने कहा मैं भारत जा रहा हूँ जो दुनिया का सबसे समर्द देश है और यहाँ अने एक प्रकार की कीमती चीजे हैं तो गुर्देव मैं आपके लिए कौन सी ऐसी चीज लेके आऊँ आप मुझे आदेश करें कि मैं कौन सी कीमती चीज लेके आऊँ तो उसके गुरू ने कहा कि तुम हीरे जवारात कितनी भी कीमती चीज ले आऊ मेरे ले किसी काम की नहीं है मैंने सुना है कि वहाँ कुछ फिलोसफर्स होते हैं जिन्होंने बहुत गहरा ग्यान अरजित कर रखा होता उनमें से अगर कुछ एक लोगों को तुम साथ में ला पाओ शायद उनसे बातचीत करके मेरे ग्यान की व्रद्धी हो सके मगर जब वो तक्षिला में आता है और उसके सैनिक आकर कहते हैं आचारियों से कि आप चलिए तो जाने से मना कर देते हैं तो जानते हैं आचार क्या जबाद देता है उसे तुम विश्विजेता कहते हो जो अपने हरदय में उत्पन हुई विश्विजे की इक्षा से इस कदर पराजित हो गया कि उसने हजारों लाखों लोगों को मौत के घाट उतार दिया उसे विश्व का सबसे पराजित व्यक्ति कोगे या जी व्यक्ति तो उन्होंने का तुम्हें पता नहीं है हम तुम्हें समाप्त कर देंगे तो उन्होंने का मैं तो शरीर हुई नहीं मैं तो आत्मा हूँ जिसे ने काटा जा सकता है न नेस्ट किया जा सकता है न जलाया जा सकता है उसे समझी में नहीं आया और वो तीन सो आचारियों को बंदी बना के ले गया परंतु उन्हों सब ने अन जल त्याक कर अपने प्राण त्याक दिये और वो नहीं ले जा पाया क्योंकि ये भारत एक अलग प्रकार का राष्ट है मैं एक उधारन देना चाहता हूं सिर्वाथ से 60-70 साल पहले इस बात को लेकर भारत का भारती संस्कृती और हिंदु धर्म का मजाक उड़ाया जाता था कि यहां कहा जाता है कि ज्यान प्राप्त करना है तो ध्यान लगा के बैठो अरे भई ध्यान लगाने से कोई ज्यान प्राप्त होता है अब मैं पूछना चाहता हूं आज सिर्फ 50-60 साल गुजरे है और नई टेकनॉलजी ने हमें क्या सिखाया है अगर आज हमें अमेरिका का नियॉयॉक टाइम्स अकबार पढ़ना है तो दो तरीके हैं यहां से अमेरिका की फ्लाइट पकड़िए आपको लगबग एक दिन लगेगा पहुँचने में आज का अकबार कल पढ़िए और दूसरा है कि अपने हाथ के मोबाइल में नियॉयॉक टाइम्स डाउनलोड करिए या कोई अकबार वाशिंटन पोस्ट डाउनलोड करिए या ट्रिब्यून डाउनलोड करिए और खट से पढ़ लीजे क्यों ये एक डिवाइस है डिवाइस में सपोर्टिंग सॉफ्ट्वेर है और सपोर्टिंग सॉफ्ट्वेर के साथ कनेक्टिंग नेटवर्क है ठीक उसी प्रकार से हमारा शरीर एक डिवाइस है हमारा अन्ताकरण मन बुद्ध चित तहंकार supporting software है और यह सब network से connected है जहां संपूर ग्यान इस आकाश में है बस हमें उससे सम्मंद सापित करना है और स्वता ग्यान की अनभूती होती है और यहां आपने देखा कि यहां उसी प्रकार की साधना होती है परन्तु कई बार value भटक जाएं क्या होता है मेरे मन में भाव आता है जब यह संस्थान शुरू हुआ मैंने पढ़ा 1937 में हैदराबाद सिंद में जो आज के पाकिस्तान में था वहां प्रारम हुए वहां से यहां आ गए और जानते क्या होता है जब इस ढंकी पुन्य परताब की चीजें किसी इस्थान से बदलती है तो उस इस्थान की गरिमा उस इस्थान का प्रभाव वह भी समाप्त हो जाता है आज 75 वर्ष स्वतंतरता के हुए हम और जहां से आपका संस्थान शुरू हुआ था इन दोनों जगहों के मुखाम में कितना अंतर आ गया मैं पहले इस विशाय का उलेक कर चुका हूँ कि एक बार मैं टीवी डिबेट में था और पाकिस्तान की एक पत्रकार महोदिया कहने लगी क्या रहे हमारे आपके बीच में क्या बराबरी हमने का हाँ बिलकुल बराबरी नहीं है उन्होंने कहा कि भई आपके अमेरिका में बहुत बड़े बड़े लोग हैं इसलिए आप अपने साथ से चीजे मैनुपलेट कर लेते हैं क्योंकि उस जमाने में गूगल के उपर कुछ लिखा जाता था तो कुछ ऐसी चीज आ जाती थी जिसको लेकर उनको बड़ा कश्ट था उस जमाने में मतलब मैं इस विशे का यहां उनलेक नहीं करना चाहता फिर भी करे देता हूं गूगल पे एक जमाने में ऐसा था कि भिकारी टाइप करिये तो इमरान खान की फोटो आ जाती थी तो पाकिस्तान ने यारोप लगाया कि गूगल का सीओ भारती है इसलिए शायद भारत ने यह मैनेज कर रखा है तो मैंने कहा आप गलत कह रहे हैं सिर्फ गूगल का सीओ भारती नहीं है माइक्रोसॉट का सीओ भी भारती है पेपसी की सीओ भी भारती है मास्टर कार्ड का सीओ भी भारती है और इतना ही नहीं एक जमाने में जो सबसे बड़ा सिटी बैंक है उसका सीओ भी भारती था हमारे यहां बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों के चीफ है मगर आप और हम साथ साथ चले थे आप के यहां भी बहुत से चीफ है लशकर-े-तैबा का चीफ है जैश-े-मुहम्मत का चीफ है अल-काइदा का चीफ है तो ये दर्शाता है कि आगर आप value से भटक जाते हैं तो आप कहां से कहां पहुँच जाते हैं इसलिए मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि आज जैसा कि अभी बताया आप कि ये diamond hall है और ये diamond jubli है हमारा स्वतंता का अमरत महुत्सो पूर्ण हुआ है प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा है कि ये पूर्ण नहीं हुआ है ये अमरत काल की शुरुवात है ये अमरत काल की प्रथम अरुणिमा है जो अगले 25 वर्षों में भारत को वहां पर पहुँचाना है जो इसका वास्त्विक भवितब था और उस सब के लिए हमको प्रयास करना है और वह भवितब क्या था वह भवितब ये था कि हम दुनिया में उठेंगे तो सिर्फ एक सुपर पावर बनने के लिए नहीं पावरफुल आदमी के बगल में आप खड़े होते हैं तो आपको थोड़ा ठिटका हुआ थोड़ा संकोच कभी-कभी थोड़ा सा दबा हुआ महसूस करते हैं हम वर्ड की सुपर पावर बनने के लिए नहीं उठ रहे हैं हम जगत गुरु बनने के लिए उठ रहे हैं क्योंकि जब गुरू के बगल में आप खड़े होते हैं तो आनंदित अहलादित महसूस करते हैं तो yes, in this अमरतकाल we are all set to rise on the scenario of the world not to dominate the world but to motivate the world आप कहेंगे तो सैध्धान्तिक बात है क्या यह वास्विक्ता में है एक जल्की तो दिख गई जब अंतर राष्टी योग दिवस हुआ आज पूरी दुनिया में मनाया जाता है अरे राष्ट तो छोड़िये जो लोग योग करते हैं क्या वो motivate नहीं होते यह हमारे राष्ट की शक्ती है यह हमारे हमारी संस्कृती की शक्ती है इसलिए हम विशय को ज़्यादा आगे न ले जाते हुए सिर्फ एक छोटी सी बात कहेंगे कभी कभी हमारे यहां जो कथानक हैं उसके अंदर भी बहुत से सूख्श मतत्व होते हैं जो आपके ध्यान साधक ही समझ सकते हैं दूसरा कोई नहीं उधारण के लिए मैंने एक बात पहले कभी कही कि कभी आपने सोचा कि सीता जी जब वन में थी और म्रग सोने का दिखा और उन्होंने भगवान राम से कहा जाओ सोने का म्रग होता है जरा इसके पीछे अनुसंधान करो जाके इसका आर्थ क्या है परंत इसका पूर्णिश लोग जानते क्या है वो यह है न निर्मिते न त्रश्यते कदैव न श्रूयते स्वन्णमई कुरंगी तता पित्रशना रगुनंदनस्य विनाश काले विप्रीद बुद्धी इसकार्थ न कभी बना न कभी देखा गया न कभी सुना गया कि सोने का हिरन होता है फिर भी त्रश्यत न रगुनंदन को ऐसा घेर लिया भगवान को कि वो उसके पीछे चले गए इसकार्थ जानते क्या है हिरन पृतीक है मन के सुन्दर सुखद आनंद और संतोश का सोना धन संपत्ति का धन संपत्ति में सुख नहीं होता है इसलिए सोने का हिरन नहीं होता है मगर सीता जी जीवात्मा का पृतीक है वो भ्रह्म में आ गई तो हम क्या करते है भ्रह्म में आकर कि जब अंदर की आत्मा हमें बताती है कि इसमें धन संपत्ति में सुख नहीं है यानि सोने का हिरन नहीं होता है हम कहतें नहीं हमने अपनी आखों से देखा है क्योंकि हमें दूर से दिखाई पड़ता है इसलिए संस्क्रियों तो हिंद्री में मरीची का शब्द है मरीची का और फिर हम क्या करते है राम जी को भेज दिया सोने का हिरन खोजने यानि अपने अंदर की सारी परमात्मा की शक्ति को लगा देते हैं सोने यानि धन संपत्ति के नुसंदान में बस वहीं आकर जो आशुरी शक्तियों का रावन हमें घेर लेता है यह इस बात का पृतीक है कि हमें मन को कहा केंदरित करना है और कहा नहीं केंदरित करना है और इसमें एक और वाकिल अन्त में कहे दूँ यह रावन के जब दस सिर कटते थे तो एक सिर कटके दूसरा क्यों ख़़ा हो जाता था और भगवान इसको रोक नहीं पाते थे और अन्त में किसी इंद्री की कोई ख्षा पूरी करिये वो तुरंत दुबारा आ जाएगी और भगवान भी उसे रोक नहीं सकते केंद्र में आकर जानते कैसे रुखता है एक सरकिल होता ना वृत वृत की परिद्र पर घूमते रहिए उस वृत का कभी अंत नहीं मिलता है एक चकर काटें दूसरा चकर आगे दिखने लगता है इसलिए जब तक आप परिदी पर रहते हैं सर कटकर उखते रहते हैं जब वृत का केंद्र में जाते हैं तो आपको वृत का वहाँ पे मूलसरोच समझ में आता है ये इस बात का प्रमान है कि क्यों ना भी पर जाकर यानि अपनी आत् उछ्व के सबसे जुवा देश हैं यह सत्य परंतो यह पूर्ड सत्य नहीं है पूर्ड सत्य है कि हम सबसे युवा देश और सबसे पराचीन सब् qued allemaal वें यंगेस देशन अन ओल्ड ड़िस सिविलाइजेशन इस लिए हमने बहुत कुछ किया है परंतो भी भारत के वासफिक सुरूप को आगे बढ़ाने के लिए बहुत बड़ा यग्यबाकी है इस सब में हम सब को योगदान देना है मिल कर देना है तो मैं अटल जी की अपंक्त कहके विशय समाप्त करता हूँ आहुतिबाकी यग्यधूरा और कभी आओ मिल कर दिया जलाएं आओ मिल कर दिया जलाएं धन्यवाद